अति विशिष्ट कक्षा। रिकॉर्डिंग्स ऑन कर दी है मैंने, ताकि जो भी लोग कालांतर में इस वीडियो को देखेंगे वो कम से कम अपने नोट्स को बना सकेंगे। मैंने अंग्रेजी में आप लोगों के साथ नोट्स आपके व्हाट्सएप ग्रुप में साझा कर दिया है। जैसे ही कोशिका संपूर्ण होगी, पूर्ण होगी, तो मैं आपको हिंदी में भी प्रदर्शित कर दूंगा। हिंदी में जो नोट्स होगा वो मैं आपके साथ साझा कर दूंगा। एक वैज्ञानिक का नाम जो कल छूट गया था वो एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक, जिन्होंने सबसे पहले कोशिका के अध्ययन को शुरू किया था और उसे पा गए थे रॉबर्ट हुक। ठीक है, रॉबर्ट हुक ने उन्हें पहले बार देख लिया था। तो पहली बार व्यवस्थित अध्ययन शुरू करने वाले वैज्ञानिक ल्यूवेनहॉक को भी आपको नहीं भूलना है, क्योंकि ये प्रश्न भी आया हुआ है। आज आप लोग हेडिंग डाल लीजिए <clears throat> mitochondria. शुरू करते हैं अपने कोशिका के हिस्से को। ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया हेडिंग डाल लीजिए। हेडिंग है माइटोकॉन्ड्रिया, लिखिए, लिखना शुरू कीजिए। माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया डबल मेम्ब्रेन युक्त। सभी लोगों से अनुरोध है जो लोग सुन रहे हैं वो या तो सुनने वाले लोग वीडियो बंद रखें और जो लोग लिखने वाले हैं वो चालू रखें, ताकि देखने में अच्छा लगता है, सब लोग लिख रहे होते हैं। तो माइटोकॉन्ड्रिया डबल मेम्ब्रेन युक्त एक कोशिका का अंग है, यानी mitochondria is a double membrane bound organelle, एक कोशिका का अंग है जो कोशिका द्रव्य अर्थात साइटोप्लाज्म में स्थित होता है, साइटोप्लाज्म में स्थित होता है, साइटोप्लाज्म में स्थित होता है। अंग्रेजी में लिखने वाले लोग, mitochondria is a double membrane bound membrane bound organelle found in cytoplasm, cytoplasm में स्थित होता है। यह मूल रूप से, दूसरा पॉइंट, यह मूल रूप से यूकैरियोटिक कोशिकाओं में ही होता है, यूकैरियोटिक कोशिकाओं में ही होता है, प्रोकैरियोट्स में नहीं होता, यूकैरियोट्स में होता है। आगे लिखिए,
सर एक बार रिपीट करना।
यह मूल रूप से यूकैरियोट्स में, यूकैरियोटिक कोशिकाओं में ही होता है, प्रोकैरियोटिक में नहीं होता है। आगे लिखिए, यह दो शब्दों से मिलकर बना है। माइटोकॉन्ड्रिया शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, माइटो या mito and chondrion, mito M I T O and chondrion, C H O N D R I O N, mito and chondrion. Mito शब्द का तात्पर्य, मीटो शब्द का तात्पर्य थ्रेड होता है, थ्रेड, थ्रेड का तात्पर्य होता है धागा, धागे जैसी संरचना।
और कॉन्ड्रियन शब्द C H O N D R I O N, chondrion शब्द का तात्पर्य ग्रेन्यूल्स होता है। Granules, G R A N U L E S, granules, जो दानेदार संरचना होती है उसे ग्रेन्यूल्स बोला जाता है। आगे लिखिए, माइटोकॉन्ड्रिया सर्वप्रथम रिचर्ड अल्टमैन के द्वारा, रिचर्ड अल्टमैन के द्वारा ऑब्जर्व की गई थी, ऑब्जर्व की गई थी एवं इसका नामकरण,
सर वैज्ञानिक का नाम बताना।
ओ भाई साहब तेजी तेजी से लिखो, जल्दबाजी में, स्लो स्लो में नहीं। अ, अ, क्या बोला, Richard Altman, R dot Altman, Richard Altman. और term coined by mitochondria term use किया था कार्ल बेंडा ने, कार्ल बेंडा। लिखिए, माइटोकॉन्ड्रिया का प्रमुख कार्य, माइटोकॉन्ड्रिया का प्रमुख कार्य न्यूट्रिएंट्स को, न्यूट्रिएंट्स को यानी कि जो भी हम भोज्य पदार्थ खाते हैं उन न्यूट्रिएंट्स को ऊर्जा के स्वरूप में बदलना है। ऊर्जा के स्वरूप में यानी चेंजिंग न्यूट्रिएंट्स इनटू एनर्जी, ऊर्जा के स्वरूप में बदलना है। इस प्रक्रिया को, इस प्रक्रिया को एरोबिक रेस्पिरेशन भी कहा जाता है। This process is called aerobic respiration, aerobic respiration. एवं इसी कारण, एवं इसी कारण कोशिका को, अ, माइ-, अ, माइटोकॉन्ड्रिया को power house of the cell कहा जाता है, power house of the cell कहा जाता है, यानी कि कोशिका का ऊर्जा गृह कहा जाता है। देखिए, एरोबिक रेस्पिरेशन में एरोबिक रेस्पिरेशन में क्रेब्स चक्र, क्रेब्स चक्र, क्रेब्स एक वैज्ञानिक थे, क्रेब चक्र, उन्होंने एक चक्र ढूंढा था, उसे लिख लीजिए क्रेब्स चक्र एवं ग्लाइकोलिसिस प्रमुखता से होती है। ग्लाइकोलिसिस का मतलब आप समझते हैं, ग्लूकोज का टूट के छोटे हिस्सों में विखंडित होना ग्लाइकोलिसिस कहलाता है। ठीक है, क्रेब्स साइकिल हो गया, माने माइटोकॉन्ड्रिया के चार प्रमुख हिस्से मैंने आपको बता दिए। पहली बात तो ये कि power house of the cell है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात ये है कि धागे नुमा एक ऐसी संरचना है जिसके अंदर ग्रेन्यूल्स पाए जाते हैं। तीसरी चीज ये है कि ये एरोबिक रेस्पिरेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। और चौथी चीज ये है कि ग्लाइकोलिसिस और क्रेब्स प्रोसेस ये दोनों कहाँ घटित हो रही हैं, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। अब इतनी सी बात पे कई प्रकार के प्रश्न आपके सामने दिए जा सकते हैं कि कोशिका का कौन सा अंग है, यानी which cell organelles is responsible for Krebs cycle, number one, question number one. Glycolysis की प्रक्रिया कोशिका के किस हिस्से में होती है, क्वेश्चन नंबर टू। ठीक है, question number three, power house of the cell किसे कहा जाता है, किस कोशिका के अंग में ग्रेन्यूल्स पाए जाते हैं या ग्रेन्यूल जैसी संरचनाएं होती हैं। ठीक है, ये सब प्रश्न आपके सामने अलग-अलग प्रारूप में आपके समक्ष प्रस्तुत किए जा सकते हैं। आगे लिखिए, माइटोकॉन्ड्रिया कोशिका के अंदर, कोशिका के अंदर तकरीबन दो बिलियन वर्ष पूर्व बैक्टीरियल फ्यूजन से उत्पन्न हुई होगी। दो बिलियन वर्ष पूर्व बैक्टीरियल फ्यूजन से हुई होगी। इसे, इसे वैज्ञानिकों ने इंडोसिम्बायोसिस नाम दिया था। इंडोसिम्बायोसिस स्पेलिंग है E N D O S Y M B I O S I S, endosymbiosis नाम दिया था। और यह सिद्धांत इवॉन नामक एक वैज्ञानिक है, इवॉन नामक वैज्ञानिक के द्वारा प्रदत्त किया गया था, यानी दिया गया था। आगे लिखिए, माइटोकॉन्ड्रिया प्रोटीन सिंथेसिस का प्रमुख केंद्र है। प्रोटीन सिंथेसिस का प्रमुख केंद्र है। अगला पॉइंट है, कोशिकाओं की भांति ही, यानी सेम लाइक सेल्स, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर भी फ्यूजन होता है, यानी कि वो टूट फूट चल रही होती है, और यह फ्यूजन कोशिका के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया की संख्या तय करता है। यह फ्यूजन कोशिका के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया की संख्या तय करता है। अब थोड़ा कठिन होगा आपके लिए, लेकिन इसे आसान करता हूं मैं। क्या कठिन था? कठिन आपको याद आ रहा है माइटोकॉन्ड्रिया किस रंग की दिख रही थी? वो वीडियो याद कीजिए जो मैं आपको दिखाया था। कुछ था ना लाल लाल सा जो तैर रहा था, याद है आपको? जो लाल लाल सा हिस्सा था जो तैर रहा है इधर उधर इधर, आपने देखा होगा वो एक से ज्यादा था, हो सकता है एक दो तीन चार ऐसा। तो ये एकाएक कैसे जन्म ले रहा है अंदर ही अंदर? पहले एक माइटोकॉन्ड्रिया सेल डिवीजन के साथ ऑटोमेटिकली आती है। जब कोशिका विभाजित होती है तो कोशिका विभाजित होकर उसके अंदर कुछ चीजें बिल्कुल सेट मात्रा में हमेशा उपस्थित रहती है। जैसे केंद्रक से ही डिवीजन शुरू होता है, तो केंद्रक जब टूटता है तो सबसे पहले वो जो नई कोशिका बनती है, जैसे बच्चे को आप समझिए, और इसे सिंपल उदाहरण से, माता के पेट से बच्चे का जन्म होता है तो बच्चे के पास नाक होती है कि नहीं होती है, हाथ होता है कि नहीं होता है, आंखें होती हैं कि नहीं होती हैं, कान होता है कि नहीं होता। ठीक वैसे ही कोशिका मातृ कोशिका से यानी मदर सेल से जैसे ही कोशिका नई कोशिका चाइल्ड सेल या बेबी सेल बनती है, दूसरी कोशिका बनती है, तो उसके अंदर वो सारी चीजें उपस्थित होती हैं। सिर्फ यूकैरियोटिक कोशिकाओं में कौन कौन सी चीजें? केंद्रक होता है यानी न्यूक्लियस होता है, फिर माइटोकॉन्ड्रिया होती है, गोल्जी बॉडी होती है, और अन्य जो भी तत्व मैं आपको पढ़ाऊंगा, जो भी बॉडी ऑर्गेनल्स, वो सारी चीजें उपस्थित होती हैं। तो माइटोकॉन्ड्रिया जो है वो भी उपस्थित होती है। अब बात ये आती है कि यदि माइटोकॉन्ड्रिया उपस्थित होती है तो कितनी मात्रा तक ये बढ़ सकती है। हो सकता है कि यदि आवश्यकता ज्यादा हो तो एक कोशिका के अंदर एक दो दो चार पांच हो सकती है, लेकिन कई सारे अंग ऐसे भी हैं जैसे एक एवरेज लिवर सेल के अंदर 1600 माइटोकॉन्ड्रिया तक की संख्या पहुंच सकती है, 1600। क्यों? अब आप एक बात बताइए, जो जिन मात, माताओं के बच्चे हैं, कौन कौन ऐसा है जिसके बच्चे हैं, पुत्र पुत्री? हाँ, तो काफी सारे लोग हैं यहाँ पे, ठीक है। तो माताएं सामान्यतया उसको हृदय का टुकड़ा नहीं, जिगर का टुकड़ा कहती होंगी, कहती हैं कि नहीं कहती हैं कि ये मेरे जिगर का टुकड़ा है, है ना। और पतियों को क्या कहती हैं? ये मेरे हृदय है, हाँ ये मेरे हार्ट है। सामान्य तौर पे अगर आप समझे तो यही बोलते हैं ना। जिगर का टुकड़ा क्यों बोलते हैं बच्चे को?
क्योंकि जिगर शब्द जो है वो लिवर का हिंदी रूपांतरण है। लिवर का अगर आप अरबिक रूपांतरण देखते हैं तो उसको बोलते हैं जिगर, ठीक है। जिगर शरीर का सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गन है। सारी की सारी सिंथेसिस प्रक्रियाएं, आप जो भी खा रहे हैं, जो भी पी रहे हैं, वो सारी चीजें लिवर बहुत कुशलता से उसे डिराइव करता है, डिवाइड करता है और उसे ही एग्जीक्यूट करता है। जैसे सर में दर्द हो रहा है और दवा पेट में गई तो सर दर्द कैसे ठीक हो गया? आया ना प्रश्न। आंख में दर्द हो रहा है और उसी समय कान में दर्द हो रहा है और उसी समय दांत में दर्द हो रहा है, तीन जगह अगर एक साथ में दर्द उपस्थित हो जाए तो सबसे पहले कौन सा दर्द गायब होगा? मुझे आप लोग को अनम्यूट होने का अधिकार देना चाहिए ताकि आप रिकॉर्डिंग को थोड़ा बाधित तो करेंगे, लेकिन कोई बात नहीं। क्यों? अगर एक साथ दांत में दर्द हो, सर में दर्द हो, आंखों में दर्द हो और पेट में दर्द हो, तो सबसे पहले कौन सा दर्द ठीक होगा अगर आपको एक पेन किलर दी जाए तो?
कान में।
सर सर दर्द।
सर दर्द।
सर दर्द सर दर्द।
सबसे पहले सर दर्द।
हेडेक सर दर्द।
पेट में का।
चार ऑप्शन दिया, कुछ भी बोल दिया।
सर सर दर्द।
सर दर्द सबसे पहले ठीक हो जाएगा। हाँ <laughs>
सर पेट का। पेट का सर।
पेट का दर्द ठीक। तो ये इसका आधार नहीं है।
पेट का दर्द।
मैंने भी प्रश्न ऐसे ही पूछ लिया हवा में, आप भी हवा में उत्तर दे दो, सर पेट का, सर दांत का, <laughs> कान का, तो ठीक हो।
एक साथ सर।
एक साथ ठीक होंगे सारे, सब पे काम बराबर मात्रा में दवाएं दवा करेगी और उस दवा का प्रभाव, क्योंकि जब लिवर उसे अ, स्वीकार करेगा, होता क्या है कि जब आप कोई चीज़ खाते हैं, इसोफेगस पेट में गई, पेट के बाद वो पची और जाके छोटी आंत के पास पहुंची और वहां से ब्लड के अंदर वो दवा पहुंच गई, ब्लड लेके पहुंचेगा लिवर के पास और लिवर ये देखेगा कि अरे ये तो क्रोसिन है या ये कोई भी दर्द की दवा है, ठीक है, तो वो उसको ब्लड के साथ भेज देगा कि ठीक है जाइए, जिन जिन कोशिकाओं को इसकी आवश्यकता हो उन तक पहुंचा दिए। अब बात यह है कि दर्द होता क्यों है, सारी चीजें साइंटिफिक होनी चाहिए ना। दर्द क्यों होता है, सर में दर्द एकाएक क्यों होता है और दवाओं में ऐसा क्या है कि वो सर के दर्द को ठीक कर देती है? प्रश्न बहुत सारे हैं, हम लोग वापस भटक जाएंगे, कोशिका में वापस आते हैं, ठीक है। कोशिकाओं को आगे आगे कंटिन्यू करते हैं, मैं आपको बताते रहूंगा लेकिन बीच बीच में ये सारी चीजें, ताकि आप थोड़ा बहुत इसमें इंटरेस्ट ले सकें। आगे लिखिए, लिखिए माइटोकॉन्ड्रिया सामान्यतया यानी जनरली आकार में पॉइंट जीरो फाइव से लेके एक म्यू मीटर तक की हो सकती है। म्यू, म्यू का मतलब होता है यू बना दीजिएगा और यू का जो ये वाला हिस्सा है उसके डंडे को नीचे खींच दीजिएगा, वो म्यू बन जाएगा।
बाकी जो मैथमेटिक्स से होंगे वो लोग जानते होंगे म्यू कैसे लिखते हैं। Alpha beta gamma theta beta psi phi mu च्यू, है ना, ये सब नोएडा के सेक्टरों का नाम है। यहाँ पे कई सारे <laughs> नोएडा में सेक्टर बनाए गए हैं। एक इंजीनियर था, वो बेचारा वो मर गया, उसको बहुत शौक था। वहाँ यहाँ नोएडा आएंगे आप तो यहाँ गामा सेक्टर है, बीटा सेक्टर है, अल्फा सेक्टर है, थीटा है, फाई है, साई है, चाई है। यहाँ सेक्टरों के नाम ऐसे हैं, सेक्टर पाई में चले जाओ। <laughs> तो कोई इंजीनियर ही था बेचारा। अच्छा, बहरहाल तो लिख दिया आपने mu metre, zero point, point zero five से लेके एक म्यू मीटर तक होती है, और लंबाई में तकरीबन एक से लेके दस म्यू मीटर तक हो सकती है, एक से लेके दस म्यू मीटर तक हो सकती है। ठीक है, आगे लिखिए, आकार में बीन के जैसी आकार होती है, बीन शेप्ड होती है, और कुछ कोशिकाओं में धागेनुमा संरचना होती है। कुछ कोशिकाओं में यह धागेनुमा संरचना होती है। मूल रूप से यह पांच भागों में बांटी जाती है। माइटोकॉन्ड्रिया मूल रूप से पांच भागों में बांटी जाती है। लिखिए, पहला हिस्सा है आउटर मेम्ब्रेन, यानी बाहरी आवरण, आउटर मेम्ब्रेन। फिर दूसरा है इनर मेम्ब्रेन स्पेस, यानी जो बीच का हिस्सा है खाली। उसके बाद इनर मेम्ब्रेन, माइटोकॉन्ड्रिया के तीन, मतलब एक ऊपर का दरवाजा, एक बीच की खाली जगह और एक नीचे का हिस्सा। फिर cristae, C R I S T A cristae, और फिर मैट्रिक्स, और फिर मैट्रिक्स। सारी चीजें जो, सारी प्रक्रियाएं जो होती हैं, जो भी ऑक्सीडेशन, जो भी प्रोसेस हो रहा है, वो सारा का सारा क्रिस्टी में ही संभावित होता है। क्रिस्टी के अंदर ही सारी चीजें चल रही होती हैं। ये भी लिख लीजिए, क्रिस्टी के अंदर ही सारी माइटोकॉन्ड्रियल एक्टिविटीज संपादित होती हैं।
सर एक बार इसका सेकंड और थर्ड रिपीट कर देंगे? इनर वाला और एक और वो छूट गया।
इंटर, देखो आउटर स्पेस पहला, फिर इनर स्पेस, उसके बाद इनर मेम्ब्रेन स्पेस, या उस तीसरे पे इनर मेम्ब्रेन, फिर cristae and matrix, cristae and matrix.
हम्म।
ठीक है, आगे लिखिए, माइटोकॉन्ड्रिया एंजाइम सिंथेसिस में भी भाग लेती है। माइटोकॉन्ड्रिया एंजाइम्स सिंथेसिस में भी भाग लेती है।
लिखिए, इसके माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में, माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में enzymes, enzymes, DNA, ribosomes, ribosomes, transfer RNA, small T और आगे लिखेगा RNA, small T RNA, transfer RNA, fibrils, F I B R I L, fibrils, धागेनुमा संरचना होती है उसे फिब्रिल बोलते हैं, फिब्रिल्स उपस्थित होती है। अगला पॉइंट, यह कोशिका का अकेला ऐसा अंग है, यह कोशिका का अकेला ऐसा अंग है जिसके पास स्वयं का डीएनए एवं आरएनए होता है। स्वयं की डीएनए, आरएनए और राइबोसोम्स भी लिख सकते हैं, राइबोसोम्स भी होती है,
सर रिपीट एक मिनट, लास्ट लाइन।
स्वयं की राइबोसोम्स उपस्थित होती हैं, डीएनए, ट्रांसफर आरएनए एवं राइबोसोम्स उपस्थित होती है। लिखिए, माइटोकॉन्ड्रिया के डीएनए में सेल्फ कंस्ट्रक्शन कोड नहीं होता है, सेल्फ कंस्ट्रक्शन कोड नहीं होता है, यानी कि खुद को बना सकने की क्षमता वाला जो, यानी कि अगर एक उसका डीएनए किसी दूसरे शरीर में पहुँच जाए तो वो कंस्ट्रक्शंस में पार्टिसिपेट नहीं कर सकता है। ठीक है, बस इतना मुझे लगता है पर्याप्त है। इसके अलावा अगर आप आगे जाएँगे तो फिर वो बहुत मतलब एक्स्ट्रा डीप हो जाएगा, जिसकी आपको बहुत आवश्यकता है नहीं। आपकी परीक्षा के अनुरूप कोई पूछेगा तो कोशिका से ज्यादा से ज्यादा पाँच पॉइंट पूछ सकता है, दस पॉइंट पूछ सकता है। आपने माइटोकॉन्ड्रिया के ही बीस पॉइंट लिख लिए है ना, तो मुझे नहीं लगता
सर सेल्फ कंट्रैक्शन का वो रिपीट कीजिए ना प्लीज।
कि
रेंज चला माइटोकॉन्ड्रिया में डीएनए में सेल्फ कंस्ट्रक्शन।
सेल्फ कंस्ट्रक्शंस का गुण नहीं होता है, सेल्फ कंस्ट्रक्शंस का गुण नहीं होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगली हेडिंग डाल लीजिए, गोल्जी अपैरेटस, गोल्जी कॉम्प्लेक्स या गोल्जी अपैरेटस। लिखिए, गोल्जी अपैरेटस, गोल्जी अपैरेटस को गोल्जी कॉम्प्लेक्स या गोल्जी बॉडी के नाम से भी जाना जाता है।
पॉइंट नंबर टू, यह यूकैरियोटिक कोशिकाओं में पाया जाता है। यह यूकैरियोटिक कोशिकाओं में पाया जाता है। आगे लिखिए, इसका प्रमुख कार्य प्रोटीन पैकेजिंग होता है। प्रोटीन पैकेजिंग होता है, जिसे यह एक विशिष्ट वेसिकल्स में, वेसिकल का मतलब एक आवरण होता है, एक विशिष्ट वेसिकल में बांध के, विशिष्ट वेसिकल, वेसिकल में बांध के, vesicle V E S I C L E, vesicle में बांध के कोशिका से बाहर भेजता है, कोशिका से बाहर भेजता है। देखिए, इसका प्रमुख कार्य, इसका प्रमुख कार्य कोशिकीय, कोशिकीय संवहन, कोशिकीय संवहन। अब देखो वेसिकल को हिंदी वालों से, मतलब हिंदी वालों को बहुत परेशानी होगी कि वेसिकल को क्या लिखें, और अब ये संवहन आया तो अंग्रेजी वालों की कलम रुक गई कि ये संवहन क्या चीज हो गई। फ्लो, <laughs> कोशिकीय फ्लो जो आता है ना, उसे बोलते हैं संवहन, यानी कि जो कोशिका में कोई चीज कोशिका से बाहर जा रही है और उससे अंदर आ रही है, उसे संवहन बोलते हैं। कोशिकीय संवहन में इसका प्रमुख योगदान होता है, इसका प्रमुख योगदान होता है। It's just like a guard. आपके अपार्टमेंट में गार्ड आप, आपने देखा होगा ना, आपके सोसाइटीज में गार्ड रहते हैं, उनका क्या कार्य होता है? कोई भी अंदर आए तो वो पहले दरवाजे पे नाम लिखवाएगा कि चलो ये रजिस्टर में एंट्री कर दो, ठीक है, रजिस्टर में एंट्री कर दो और उसके बाद फिर आप अंदर प्रवेश कर सकते हो। कुछ गार्ड ऐसे होते हैं, कुछ सोसाइटी के गार्ड ऐसे होते हैं जिनका कोई लेना देना नहीं है, वो चुपचाप से अब सुबह आता है, आठ बजे आके कुर्सी पे बैठ जाएगा, कोई आए कोई जाए, हमारा गार्ड ऐसा ही है हमारे यहाँ के, हमारी सोसाइटी का, उसे कोई लेना देना नहीं है। मेन गार्ड जो है वो टॉप ग्रेड का गोल्जी अपैरेटस मुझे वो दिखता है, जब भी आता हूँ तो बिल्कुल बहुत ध्यान से देखेगा, गाड़ी का नंबर चढ़ाएगा, लिखेगा। जो अपार्टमेंट के मतलब जो हमारे यहाँ नीचे वाले, जो हमारे टावर में जो नीचे रहते हैं, उन्हें कोई लेना देना नहीं, कौन आ रहा है कौन जा रहा है, वो प्रातःकाल आके बैठ जाते हैं, अपना फोन देखते रहते हैं, रील्स देखते रहते हैं। मैंने एक दिन उनसे पूछा कि यदि ऐसा हुआ कि किसी दिन कोई आतंकवादी इस टावर में घुस गया और वो किसी घर में प्रवेश करके पूरे घर को लूट मार के वापस लेके चला गया, तो आप क्या कर लेंगे? बोले सर पिछले चालीस वर्षों में तो ऐसा कभी नहीं हुआ मेरे साथ में। ठीक है, तो कहने का तात्पर्य ये है कि शरीर के गोल्जी कॉम्प्लेक्स भी ऐसे ही गार्ड्स जैसे होते हैं।
कुछ गोल्जी अपैरेटस, कुछ गोल्जी कॉम्प्लेक्स बहुत यूनिक कार्य करते हैं, यानी कि हर एक चीज उनके नजर में है कि क्या कोशिका के अंदर प्रवेश किया और क्या कोशिका के बाहर गया। और ऐसी चीजें जैसे लिवर सेल जो होती है उसका गोल्जी कॉम्प्लेक्स बहुत एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहा होता है, बहुत एक्टिवली। ऐसे ही बालों के अंदर भी अगर आप सेंसेशन देखते हैं तो बालों का भी सिस्टम कुछ इसी तरीके का, यहाँ भी गोल्जी कॉम्प्लेक्स बहुत तेजी से कार्य कर रहा है। लेकिन कुछ ऐसे भी स्थान है जैसे एक्स्ट्रा जो हमारी हड्डियाँ हैं, जैसे नाखून वगैरह हो गया, यहाँ पे इनके गोल्जी कॉम्प्लेक्स को कोई लेना देना नहीं है, कोई आ रहा है कोई जा रहा है, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो गोल्जी कॉम्प्लेक्स का ये बड़ा एक महत्वपूर्ण गुण है। हालाँकि नाखून के भी गोल्जी कॉम्प्लेक्स को लेना देना है। अगर आप कुछ हड्डियों के जैसे मिलियसिंकस को ले लीजिए, स्टेपिस को ले लीजिए, तो उससे कोई लेना देना नहीं है इन, इन चीजों से। ठीक है, आगे लिखिए। गोल्जी कॉम्प्लेक्स को, गोल्जी कॉम्प्लेक्स को इटली के विद्वान कैमिलियो गोल्जी ने, कैमिलियो गोल्जी ने खोजा था। कैमिलियो गोल्जी ने खोजा था। सामान्य रूप से, सामान्य रूप से गोल्जी अपैरेटस, गोल्जी अपैरेटस शरीर के अंदर या कोशिका के अंदर, कोशिका के अंदर स्मूथ सिक्रीशन हेतु कार्य करता है। स्मूथ सिक्रीशंस यानी तत्वों का जो सिक्रीशन है उसके लिए कार्य करता है। इसके प्रमुख कार्य, point number one synthesis, synthesis, point number two secretion, point number three specific functions, cell specific functions एवं, एवं संवहन होता है। यानी कि सिर्फ, अब आप इसको अगर इसको मैं कंसाइज करूँ, बहुत अगर शॉर्ट में आपको समझाने की कोशिश करूँ, तो आप कुछ यूँ समझ लीजिए कि एक ऐसी संरचना है गोल्जी जो सिर्फ कार्बोहाइड्रेट कोशिका के पास अगर आया, जैसे मान लीजिए आप सुबह से शाम तक आलू खाए, गंजी आपने खाया, शकरगंजी, आपने केला खाया, आपने बहुत सारी चीजें जैसे चावल, आटा, सारी सफेद दिखने वाली चीजें खाते जा रहे हैं, तो आपके पेट के पास अतिशय मात्रा में कार्बोहाइड्रेट है, पहुँचा कार्बोहाइड्रेट। ऐसे ही आप सपोज कीजिए किसी दिन सुबह सुबह उठे आप और आपने खाना शुरू कर दिया, पहले चना खाए आप, फिर मूंग की दाल खाए, फिर सोयाबीन की सब्जी खाए, फिर पनीर की सब्जी खाए, फिर माने एक्स्ट्रा मात्रा में आपने प्रोटीन ले लिया। ऐसे ही किसी दिन आपने मिनरल ज्यादा ले लिया। तो जिस दिन आपने कार्बोहाइड्रेट ज्यादा लिया उस दिन आपकी गोल्जी अपैरेटस को, जिस भी गोल्जी अपैरेटस को कार्य करना पड़ेगा, उसको लिपिड का प्रोडक्शन अपने पास कहीं ना कहीं से प्राप्त करना होगा। आपके पास अलग-अलग मात्राओं में ये चीजें सेव रहती हैं, ताकि कार्बोहाइड्रेट जो कोशिका के अंदर पहुंचा है उसको जो भी उसके अंदर सिंथेसाइज होके वो एनर्जी में चेंज होगा, उसको कितने मात्रा में स्वीकार करना है और अंदर बाहर करना है, ये, ये तय करता है। ठीक है, गोल्जी अपैरेटस का कार्य है। अगर आपने प्रोटीन ज्यादा लिया है, अगर मान लीजिए आपके शरीर को कहीं किसी विशिष्ट प्रोटीन की आवश्यकता है जो कोई विशिष्ट कोशिकाएं ही पैदा कर सकती हैं, वो भी गोल्जी अपैरेटस का ही कार्य है। वो क्या करता है कि उसको बाइंड करके बाहर भेजता है। तो बाहर से आने वाली चीज को चेक करना, सबसे पहला चेकिंग गार्ड तो आपकी सेल मेम्ब्रेन है, कोशिका की मेम्ब्रेन है जो होती है, वो सबसे पहला चेक चेकआउट पॉइंट है। लेकिन जो अंदर बैठा हुआ है, जिसको वो जो इसके प्रति रिस्पॉन्सिबल है, वो गोल्जी अपैरेटस आप कह सकते हैं कि गोल्जी अपैरेटस इसके प्रति रिस्पॉन्सिबल है। दो चीजें मैंने आपको बताई, माइटोकॉन्ड्रिया और गोल्जी बॉडी। ठीक है, दोनों के वैज्ञानिकों का नाम, ये एक सिद्ध प्रश्न है। और ऐसा ही एक प्रश्न है इनका कार्य, कि इनका प्रमुख कार्य क्या है। और ये दोनों प्रश्न पिछले पांच वर्षों में तकरीबन हर प्रकार के जिस भी नेट में सेल आ सकता है उन सब में पूछा गया है। जैसे बायोलॉजी के भी पेपरों में ये देखने को प्रश्न मिला है और कई सारे अन्य परीक्षाओं में भी ये प्रश्न देखने को मिलता है। ठीक है, तो दोनों का कार्य आप याद रखिएगा। उपनाम के तौर पे दो ही तीन चीजें जिनका उपनाम बड़ा प्रचलित है और क्यों है आपको ये याद रखना है। सिर्फ उपनाम याद मत रखिए। जैसे उपनाम गोल्जी है तो गोल्जी क्यों नाम पड़ा है, क्योंकि कैमिलियो नाम के एक वैज्ञानिक थे, कैमिलियो गोल्जी, अठारह सौ संतानवे अंठानवे का सन था जिस समय उन्होंने इसको खोजा था, उन्हीं के नाम के कारण इसका नाम गोल्जी अपैरेटस। ठीक है, प्रोटीन सिंथेसिस इसका प्रमुख कार्य, क्या कहते हैं, प्रोटीन्स को और कार्बोहाइड्रेट को शरीर कोशिकाओं से बाहर भेजना और उसको स्वीकार करना, ये इसका प्रमुख कार्य है। ऐसे ही माइटोकॉन्ड्रिया का कार्य क्या है कि क्रेब्स चक्र को फॉर्मलाइज करना, आपके एटीपी प्रोडक्शन में पार्टिसिपेट करना और जो भी ऊर्जा ऊर्जा जन्म ले रही है उसके लिए माइटोकॉन्ड्रिया रिस्पॉन्सिबल है। ये दो चीजें आपके सामने बहुत बहुत शिथिलता से कंप्लीट हो गई। केंद्रक को ऑलरेडी मैंने आपके सामने लिखवाया था, लेकिन आगे अगले हिस्से में हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगली हेडिंग डाल लीजिए, क्या कहते हैं, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम अगला है। यही तीन महत्वपूर्ण है, बाकी इसके बाद तो सब आसानी है। इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम लिखिए, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कोशिका के यूकैरियोटिक कोशिकाओं में पाई जाती हैं। यूकैरियोटिक कोशिकाओं में पाई जाती हैं। सर्वप्रथम इसे पोर्टर एवं क्लॉड नाम के वैज्ञानिक ने ऑब्जर्व किया था, देखा था। पोर्टर एवं क्लॉड नाम के वैज्ञानिक ने ऑब्जर्व किया था। इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम नाम पोर्टर एवं Fullman, F U double L M A N, Porter एवं फुलमैन नामक वैज्ञानिक ने दिया था। आज तक किसी परीक्षा में इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के खोजकर्ता को नहीं पूछा गया है, इसलिए मैं कल नहीं लिखवाया था, लेकिन फिर भी जो प्रश्न नहीं पूछा जाता है वही पूछ लिया जाता है, तो हो सकता है ये पूछ ले कभी। ठीक है, लिखिए, लिख के रखिए। आगे लिखिए ई आर, अब इसे लिखेंगे हम लोग, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पूरा नहीं बोलेंगे, शॉर्ट में बोलेंगे ई आर। देखिए ई आर समस्त यूकैरियोट्स में पाई जाती हैं, यूकैरियोटिक कोशिकाओं में पाई जाती हैं। कुछ कोशिकाओं में ये अनुपस्थित भी होती हैं, जैसे कुछ कोशिकाओं में, यानी several cells doesn't contains my, uh, endoplasmic reticulum, कुछ कोशिकाओं में यह अनुपस्थित होती हैं, जैसे erythrocytes, erythrocytes, ovum, ovum, embryo cells, embryo cells, etc. देखिए ई आर, अगला पॉइंट लिखिए, ई आर साइटोप्लाज्म का सर्वाधिक स्थान घेरने वाला अंग है। Now the question is, if I ask you which organelle inside the cell is biggest, largest, longest and taking a lot of space in cell, so simple answer is ER. लेकिन कौन सबसे भारी होता है? वो ER नहीं होता, वो न्यूक्लियस होता है। न्यूक्लियस कोशिका का तकरीबन 80 से 90% भार अपने अंदर लेके रखता है, लेकिन सर्वाधिक स्थान लेने वाला जो कोशिकांग है वो है आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। आगे लिखिए, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम या ईआर विभिन्न कोशिकाओं में अलग-अलग मात्रा में हो सकता है, अलग-अलग मात्रा में हो सकता है। स्पर्म कोशिकाओं में, स्पर्म कोशिकाओं में यह बहुत कम मात्रा में, एडिपोज टिश्यू में कम मात्रा में होती है। वहीं लिवर और पैनक्रियाटिक कोशिकाओं में यह सामान्य से ज्यादा होती है। लिवर एवं पैनक्रियाटिक कोशिकाओं में यह सामान्य से ज्यादा होती है। यह कोशिका का तकरीबन 30 से 60 प्रतिशत हिस्सा घेरे रहती है। यह कोशिका का 30 से 60 प्रतिशत हिस्सा घेरे रहती है। आगे लिखिए, ई आर दो प्रकार की होती है, यानी इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है टू टाइप्स, दो प्रकार की होती है। पहला है smooth endoplasmic reticulum, smooth endoplasmic reticulum, और दूसरा है rough endoplasmic reticulum, rough endoplasmic reticulum. इसे आर ई आर एवं स्मूथ एस ई आर बोलते हैं, R E R to S E R. लिखिए आगे लिखिए, आर ई आर में यानी रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में राइबोसोम्स के चिपके होने के कारण, राइबोसोम्स के चिपके होने के कारण उसकी सतह खुरदुरी हो जाती है, खुरदुरी हो जाती है, अतः उसे आर ई आर कहते हैं, अतः उसे आर ई आर कहते हैं। परंतु उसी इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की वह सतह, उसी इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की वह सतह एक घंटा प्रतिदिन जब लिखोगे ना तो जाके उंगलियाँ कहीं तैयार होंगी आगे जीवन के लिए। प्रतिदिन की आदत बनाइए एक घंटा लिखने की, बहुत बढ़िया। उसी प्रकार उस वह सतह, क्या लिखा आपने, वह सतह जहाँ राइबोसोम्स अनुपस्थित होता है, जहाँ राइबोसोम्स अनुपस्थित होता है यानी उपस्थित ही नहीं होता, उपस्थित ही नहीं होता, उसे स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बोलते हैं। सिंपल तरीके से आप अपने भाषा में लिख लीजिए इसको। बस बात यह है कि जैसे एक इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, उसकी कुछ सतह राइबोसोम्स के कारण से खुरदुरी हो चुकी है और जहां पे राइबोसोम नहीं चिपका वो स्मूथ ही रह गई। ठीक है, तो आप इसे अपनी भाषा में लिख लीजिए, एक राइबोसोम्स के दो हिस्से बट जाते हैं। जब एक हिस्से में जहां राइबोसोम्स चिपक जाता है उसे माने एक इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दो हिस्सों में बट जाता है, तब जब जिस हिस्से में राइबोसोम्स आके चिपक जाता है वो रफ हो जाती है, खुरदुरी हो जाती है, और एक हिस्सा जहां पे राइबोसोम्स नहीं चिपका वो खुरदुरी नहीं हुई, अतः वो स्मूथ रह गई। आगे लिखिए, ई आर मूल रूप से तीन हिस्सों में बंटती है, यानी उसके अंदर तीन हिस्से होते हैं। पहला हिस्सा है, इसको अंग्रेजी में ही लिखना पड़ेगा, सिस्टर्नी इसे बोलते हैं, C I S, C I S T E R T E R N A E, cisternae. दूसरा हिस्सा है tubules, T U B U L E S, tubules. तीसरा है vesicles, V E S I C L E S, vesicles, vesicles. आगे लिखिए, सिस्टर्नी में, सिस्टर्नी में ग्लाइकोप्रोटीन्स उपस्थित होते हैं, ग्लाइकोप्रोटीन उपस्थित होते हैं, सिस्टर्नी में ग्लाइकोप्रोटीन्स उपस्थित होते हैं। ट्यूबल्स, आगे लिखिए, ट्यूबल्स, ट्यूबल्स इरेगुलर शाखाओं में बटे हुए होते हैं, इरेगुलर शाखाओं में बटे हुए होते हैं, यानी कि तिरछा मिर्छा उसकी संरचनाएं ऐसी होती है तिरछी सी, जिसके कारण वह एक दूसरे से जुड़े रहते हैं, जिसके कारण ट्यूबल्स का कार्य है। इसमें राइबोसोम्स सामान्यतया नहीं होता है, ट्यूबल्स के ऊपर सामान्यतया राइबोसोम्स नहीं होता है। आगे लिखिए, वेसिकल ई आर का इंपॉर्टेंट हिस्सा है, अति महत्वपूर्ण हिस्सा है। वेसिकल्स ई आर का अति महत्वपूर्ण हिस्सा है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट हिस्सा है, जिसमें इंडोप्लाज्मिक मैट्रिक्स उपस्थित होता है, इंडोप्लाज्मिक मैट्रिक्स उपस्थित होता है।
जो किसी भी कोशिका के लिए अति विशिष्ट अति विशिष्ट द्रव्य के निर्माण में भाग लेता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, साइटोप्लाज्म के निर्माण में इसका बहुत बड़ा योगदान होता है, भाग लेता है। ठीक है, अब अगर आप इंडोप्लाज्मिक मैट्रिक्स को भी पढ़ेंगे तो ये भी बहुत डीप चीज हो जाएगी। इसमें बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं जो प्रोटीन फॉर्मेशन के लिए उपयोगी होती हैं। अगर आप शरीर के प्रोटीन का अध्ययन करेंगे, खास करके इसकी एक शाखा होती है विज्ञान में जो ये बताती है कि कितने प्रकार का मैट्रिक्स होता है और मैट्रिक्स के अंदर कैसे प्रोटीन संश्लेषण होता है, क्या-क्या चीज़ें इसमें अति, अति विशिष्ट रोल प्ले करती हैं। ठीक है, तो बहुत सारी चीज़ें हैं, अगर आप इसके अंदर जाके देखेंगे तो बहुत सारी ऐसे प्रोटीनों का भी नाम पता चलेगा जो हमारे शरीर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और शरीर को अगर आप एंड ऑफ the point देखेंगे, अगर मेरे से कोई पूछे कि एक शब्द में शरीर अगर आपको डिफाइन करनी है, तो मेरे हिसाब से सबसे सिंपल प्रोसेस जो है वो सबसे सिंपल जो शब्द होगा मेरे पास वो एकमात्र होगा प्रोटीन। प्रोटीन एक ऐसा नाम है जो आपके समस्त शरीर में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। आगे लिखिए, छोटी हेडिंग डाल लीजिए, लाइसोसोम, लाइसोसोम, लाइसोसोम्स लिखिए। लाइसोसोम्स कोशिका का, कोशिका का आत्महत्या के थैली नाम से प्रसिद्ध अंग है। आत्महत्या की थैली नाम से प्रसिद्ध अंग है। इसे हिंदी में लयन काय बोला जाता है। लयन काय, काय का मतलब शरीर, लयन काय। ये लिखने वाली बात नहीं है तो आपको याद होना चाहिए। आगे लिखिए, यह, यह गोल्जी बॉडी के अंदर ही बनता है, गोल्जी बॉडी के अंदर ही बनता है, गोल्जी बॉडी के अंदर ही बनता है। इसके अंदर हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स उपस्थित होता है, हाइड्रोलिटिक एंजाइम उपस्थित होता है जो किसी भी प्रकार के बायोमोलिक्यूल को, किसी भी प्रकार के बायोमोलिक्यूल को पचाने की क्षमता रखता है।
लाइसोसोम में मेम्ब्रेन युक्त प्रोटीन एवं ल्यूमिनल प्रोटीन होता है, ल्यूमेनल प्रोटीन होता है, ल्यूमिनल प्रोटीन होता है। देखिए लाइसोसोम प्लाज्मा मेम्ब्रेन के रिपेयर में, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के रिपेयरिंग में, सेल सिग्नलिंग में, सेल्स सिग्नल, सेल्स सिग्नलिंग में, सेल सिग्नलिंग का मतलब होता है दो कोशिकाएँ आपस में जैसे जो भी संदेश ट्रांसफर करती हैं उसे सेल सिग्नलिंग बोला जाता है, एवं एनर्जी मेटाबॉलिज्म में पार्टिसिपेट करता है, एनर्जी मेटाबॉलिज्म में पार्टिसिपेट करता है। आगे लिखिए, लाइसोसोम्स में साठ से भी अधिक एंजाइम पाए जाते हैं, साठ से भी अधिक एंजाइम पाए जाते हैं। आगे लिखिए, यह सारे एंजाइम्स रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, यह सारे एंजाइम्स रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में सिंथेसाइज होते हैं, यानी कि उसकी, उसका जो भी अपघटन होता है वो आर ई आर में होता है, और फिर गोल्जी अपरेटस में जाता है, यानी आर ई आर में सिंथेसिस के बाद वो गोल्जी अपरेटस में जाता है, गोल्जी अपरेटस में जाता है और वहीं से छोटे-छोटे वेसिकल्स में बना के, छोटे वेसिकल्स में बांध के या बना के लाइसोसोम्स का निर्माण हो, होता है, लाइसोसोम्स का निर्माण हो जाता है या होता है। देखिए क्रिश्चियन डी डुवे ने, सी डी डुवे ने इसकी खोज की थी, बेल्जियम में हुई थी इसकी खोज, इसकी खोज हुई थी, ठीक है, that's all. आगे लिखिए, अब, अब लास्ट इसका हिस्सा है कोशिका का, वो है सेल मेम्ब्रेन, जो शुरुआत जिससे होनी चाहिए थी, लेकिन हमने अंदर से बाहर जाना उचित समझा, ठीक है। सेल मेम्ब्रेन लिखिए, सेल मेम्ब्रेन कोशिका का बाहरी हिस्सा होता है, कोशिका का बाहरी हिस्सा होता है। यह दो लेयर्स में बटी होती है, यह दो लेयर्स में बटी हुई होती है। आगे लिखिए, पहला फॉस्फोलिपिड, फॉस्फोलिपिड जिसमें कोलेस्ट्रॉल की मात्रा होती है, कोलेस्ट्रॉल की मात्रा होती है। आगे देखिए, कोलेस्ट्रॉल ब्रैकेट में लिखिएगा स्टेरॉल प्रोटीन का ही एक प्रारूप है, स्टेरॉल प्रोटीन का ही एक प्रारूप है। ये वही है जो आधे योगा टीचरों के जीवन को परेशान किए हुए है। कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल सुनते रहते हो ना जीवन में, अरे कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया, स्टंट डल गया। कोलेस्ट्रॉल कोशिका के मेम्ब्रेन में ही आपको मिल गया, ठीक है। अगर इसका डीप अध्ययन करेंगे कभी, एक, एक वर्कशॉप हम लोग करेंगे कि how to decrease cholesterol level और कितने, किस परिस्थिति तक एक योग टीचर योग की कक्षा ले सकता है कोलेस्ट्रॉल वाले पेशेंट्स को, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि दो स्टंट, तीन स्टंट डले हुए होते हैं लोगों को कोलेस्ट्रॉल के कारण, लेकिन उनका खाना बंद नहीं होता है और वो सोचते हैं कि योगा टीचर को बुला लिया तो एक पहली ही दिन योगा करके उनको लगता है अब तो मैं फिट हो चुका हूँ, इसलिए मैं कुछ भी खा सकता हूँ। और कई बार ऐसा होता है, वो तो कहिए कि हम, हम लोगों के जो गुरु हैं उन लोगों की इतनी क्षमताएँ, इतनी शक्तियाँ हैं कि मैट पे कोई आदमी नहीं मरता। आपने सुना होगा कि जिम करते हुए फलाने मर गए, अभी राजू श्रीवास्तव नाम के कॉमेडियन थे, वो जिम करते हुए करते मर गए। लेकिन आपने रेयर ऑफ the rarest सुना होगा कि कोई योगा करते करते मर गया, समझे। और <laughs> मैंने अपने जीवन में देखा है बड़े बड़े कैंसर वाले लोग योगा कर रहे हैं, बड़े बड़े। अभी भी मेरे, मैं मतलब हमारे यहाँ टीचरों की दो तीन क्लासेस चल रही हैं जो कैंसर के पेशेंट्स को क्लास करा रहे हैं। ऑस्टियोपोरोसिस से छींक दे तो हड्डी टूट जाए, ऐसे, ऐसी बीमारी से ग्रसित लोग योगा कर करके और जिंदा चल रहे हैं, है ना। तो योगा ऐसा नहीं है, हमारे अंदर थोड़ी शक्तियाँ इतनी ज्यादा है, हमारे पास क्या कुछ नहीं। हम लोग कैसे बचे रहते हैं जानते हैं? हम लोग बचे रहते हैं उस मंत्र के सहारे जो हमारे गुरुओं ने बता दिया था कि बेटा योग कक्षा शुरू करने से पहले मंत्र फूंक देना। तो जैसे ही आप मंत्र फूंकते हो, हाथ जोड़ते हो और मंत्र बोलते हो, तो आप तो बस मंत्र बोल रहे हो, वो तुरंत कनेक्ट कर जाती है सुप्रीम योगिक पावर्स के साथ में। और वो योगी जो हिमालय पे आज भी तपस्या कर रहे हैं, ऐसे हजारों योगी, उन सब की जो वाइटल एनर्जी है उसके साथ आप कनेक्ट कर जाते हैं।
इसलिए आपका छात्र आपकी ऊर्जा से बाधित रहता है, क्योंकि आप उसके आवरे में रहते हैं। कभी किसी बड़ी कक्षा में देखना जहां पे 20 लोग 25 लोग हों और टीचर ना घूम रहा हो, या ऐसी कक्षा जहां पे मंच से क्लास कराई जा रही हो और नीचे 2000 लोगों का ग्राउंड बैठा पड़ा हो, है ना, और उसमें उसमें भी परेशानियां हमें मतलब देखने को नहीं मिलती है, इतनी हाई इंटेंसिटी की ऊर्जा हो जाती है हमारी। तो तात्पर्य ये है कि ये सारा का सारा सिस्टम जो है वो ऊर्जा प्रवाह का है। ऊर्जा प्रवाह आप ऐसे समझिए, मैं इसको और सिंपल में बताऊं, जैसे मार्कोनी ने बड़ी किरणें खोजी थी, है ना, बिग रेज हमारे आसपास में, अवरक्त किरणें खोजी गई, इंफ्रारेड रेज जिसे बोलते हैं, अलग-अलग कई प्रकार की किरणों को खोजा गया। जैसे आप इस समय बैठे हुए हैं तो क्या आपके पास ब्लूटूथ की किरणें नहीं होंगी क्या? दो ब्लूटूथ, अभी एक आपके फोन का ब्लूटूथ तो ऑन होगा ही, दूसरा जैसे ही ब्लूटूथ आएगा तुरंत वो कैच कर लेगा। आपके आसपास अगर आप एफएम चालू करें या रेडियो चालू करें तो चालू हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? यानी उसकी किरणें तो है ना आपके मेरे आसपास तो तमाम तरीके की किरणें हैं। मैं आपसे बात कर रहा हूँ, ये ऐसा थोड़ी कि मैं आपके सामने बोल रहा हूँ, किरणें ही तो हैं जो मेरी आवाज को बिल्कुल रियल टाइम आप तक पहुंचा रही हैं, है ना। तो ये किरणों के कारण यानी ऊर्जा स्तर के कारण से ये एनर्जी स्पेक्ट्रम है जिसके कारण ये चीजें संभावित हो पा रही हैं। ऐसे ही प्राण ऊर्जा भी होती है, और ये ऊर्जा जिसको आप ढूंढ के आज टीवी देख पा रहे हैं या सिनेमा देख पा रहे हैं, उसकी हजारवें हिस्से से भी छोटी है प्राण ऊर्जा। इसलिए प्राण ऊर्जा का डिस्क्रिप्शन दे पाना वैज्ञानिकों के लिए आज भी बड़ा कठिन है। ठीक है, आगे लिखिए। अ, क्या लिख रहे थे आप? सेल मेम्ब्रेन। देखिए सेल मेम्ब्रेन, सेल मेम्ब्रेन अर्धपारगम्य होती है, यानी सेमी परमेबल होती है। सेल मेम्ब्रेन सेमी परमेबल होती है, अर्धपारगम्य होती है। आगे लिखिए, इस सामान्यतया ये है सात से लेके दस नैनोमीटर तक, सात से लेके दस नैनोमीटर तक होती है। इसका नामकरण सी नागली और क्रेमर ने किया था। नागली और क्रेमर, नागली की स्पेलिंग है N A G E L I और Kramer C R A M E R, Kramer ने किया था। ठीक है, आगे लिखिए, सेल मेम्ब्रेन लिपिड, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट से मिलके बनी है। लिपिड, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट से मिलके बनी है।
अब जो बात आपको मैं लिखा रहा हूं इसको अपने नेट के लिए तो याद रखना ना रखना, लेकिन कक्षा का बिल्कुल ये वो है क्लाइमैक्स, तो इसको जेहन में बिठा लीजिएगा क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है आपके अपने व्यक्तिगत जीवन के लिए भी। आगे लिखिए, छोटी हेडिंग डालिएगा लिपिड। लिपिड प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट से मिलकर बनी होती है। आगे छोटी हेडिंग डाल लीजिए lipids, L I P I D S, lipids. लिखिए, सेल मेम्ब्रेन में चार प्रकार के लिपिड्स पाए जाते हैं। चार प्रकार के लिपिड्स पाए जाते हैं। पहला लिपिड है फॉस्फोलिपिड, फॉस्फोलिपिड। दूसरा है स्पिंजोलिपिड्स या sphingolipids, S P I N G O L I P I D S, sphingolipids. तीसरा है ग्लाइकोलिपिड्स, ग्लाइकोलिपिड्स। और चौथा है sterol, S T E R O L S, sterol. तो आपके शरीर में कोलेस्ट्रॉल का सोर्स क्या हुआ? ये लिपिड का एक हिस्सा, यानी कोलेस्ट्रॉल का मूल सोर्स कोशिकाएं, कोशिकाओं का मूल जो कोशिका का कोशिका मेम्ब्रेन है, उस मेम्ब्रेन में तीन प्रकार, उसमें से पहला लिपिड, लिपिड, लिपिड का चौथा प्रकार है स्टेरॉल, उसका पहला प्रकार है कोलेस्ट्रॉल। अर्थात आपके शरीर में हर जगह कोलेस्ट्रॉल की उपस्थिति है। ठीक है, अब बात आती है कि कौन सा कोलेस्ट्रॉल ठीक है, कौन सा बेकार है और कैसे उसको काउंटर करना है। तो जाहिर सी बात है कि अगर आपको ये पता चल गया कि कोलेस्ट्रॉल आपके शरीर के हर कोशिका में है, तो अगर आप सारी कोशिकाओं से काम कराएंगे तो संभव है कि वो मेटाबोलाइज हो जाए, यानी वो चीजें बहुत जल्दी जल्दी, जितनी जल्दी संभावित हो उतनी ही जल्दी सम, जल्दी समाप्त हो जाएगी। कोलेस्ट्रॉल को खत्म करने के लिए सामान्य रूप से योग सारी कोशिकाओं को एक्टिव कर देने का गुण ही धारण कराता है और सारी कोशिकाओं को आसन नहीं एक्टिवेट कर सकता। सारी कोशिकाओं को कौन यूज कर सकता है, कौन एक्टिवेट कर सकता है? प्राणायाम। प्राणायाम से बेटर कोई ऐसी विधा नहीं है जो कोलेस्ट्रॉल के लिए बेटर मानी जा सकती है। अतः अगर आप ऑक्सीजन इंटेक ज्यादा कर देते हैं, ऑक्सीजन जितनी मात्रा में होगा माइटोकॉन्ड्रिया उतनी तेजी से कार्य करेगा और कोलेस्ट्रॉल यानी कि जो मेम्ब्रेन के अंदर जो स्टेरॉल लिपिड है उसे सिंथेसाइज करने में, उसका मेटाबॉलिक रेट हाई करने में प्राणायाम का अपना अभूतपूर्व योगदान होगा। अतः हे योग के आचार्यों, आपसे करबद्ध प्रार्थना है कि जब भी कोलेस्ट्रॉल डील कीजिए तो प्राणायाम को पांच मिनट करा के क्लास खत्म करने का तंत्र मत मानिए। प्राणायाम को ये मानिए कि कम से कम आधा घंटा प्राणायाम होना चाहिए। अलग अलग प्रकार के प्राणायाम, बीस मिनट प्राणायाम कराइए, पंद्रह मिनट प्राणायाम कराइए। सिर्फ दो मिनट प्राणायाम करा के अगर कक्षा खत्म हो रही है तो आपसे बड़ा मूर्ख कोई नहीं होगा और उस क्लाइंट से बड़ा मूर्ख जो आपको योग का बिल्कुल <laughs> प्रकांड विद्वान मानना है। छोटी हेडिंग डाल लीजिए, प्रोटीन। लिखिए, सेल मेम्ब्रेन में पचास प्रतिशत तक प्रोटीन होता है, पचास प्रतिशत तक प्रोटीन होता है। माइलिन कोशिकाओं में, यानी कि त्वचा कोशिकाओं में लिख सकते हैं, त्वचीय कोशिकाओं में यह पच्चीस प्रतिशत हो जाता है। यह दो प्रकार का होता है, एक्टोप्रोटीन और endoprotein, ectoprotein and endoprotein, ectoprotein and endoprotein. बस आगे लिखिए तीसरा कार्बोहाइड्रेट, तीसरी छोटी हेडिंग कार्बोहाइड्रेट। लिखिए इसका कार्य, इसका कार्य कोशिका के उपापचय में भाग, कोशिका के अंतर्गत उपापचय में भाग ले रहे, उपापचय में भाग ले रहे प्रोटीन्स, प्रोटीन का संश्लेषण करना है या एंजाइम्स के साथ संश्लेषित होना है, प्रोटीन का संश्लेषण करना है, सिंथेसिस बोलते हैं संश्लेषण को, सिंथेसाइज। जैसे ही स्वाति की पेन रुकती है मेरी नजर इसी पे जाती <laughs> ये संश्लेषण क्या चीज आ गई है ना। अभी मिलेगा आपको मौका बोलने का सभी लोगों को, क्योंकि रिकॉर्डिंग चल रही होती है ना तो लोग क्या करते हैं, मैं जानता हूँ बीमारी क्या है ना, मेरे को बीमारी से भी लड़ना पड़ता है, इसलिए मैंने आप लोग का अधिकार छीन रखा है। लोग क्या करते हैं, मेरे को दो पे लगा देते हैं, वो पहले सामान्य में बोल रहा हूँ मैं धीरे धीरे, फिर मेरे स्पीड को डेढ़ गुना तेज करते हैं। यूट्यूब में एक फीचर आता है ना कि जो जल्दी जल्दी बोलते हैं, तो फिर मेरी रफ्तार जो दो गुनी होती है, खुद को सुन के मुझे बड़ा बेकार लगता है। तो सोचो कोई सुनता होगा मेरे को तो मुझे कैसा लगता होगा। इसलिए मैं नहीं चाहता कि बीच में कोई इंटरप्शन है, आदमी धीरे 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 सुनता हुआ आगे बढ़े, नहीं तो ऐसे मैं बोलता हूँ क्या हुआ, कैसे हुआ, कैसे कहाँ गया, मैं तो उतनी रफ्तार से बोल भी नहीं सकता। बहरहाल तो कहाँ पहुंचे, कार्बोहाइड्रेट तक पहुंच गए, ठीक है। आगे लिखिए सेल मेम्ब्रेन के कार्य, बस यही लास्ट बिंदु है, इसके बाद कोशिका समाप्त हो जाएगी आपकी। कुछ चीजें और बचेंगी उसमें से कोशिका में, अभी उसके बारे में बात करते हैं। लिखिए पहले मेम्ब्रेन के कार्य। पहले तो पहला कार्य है कि प्रोटेक्टिव बैरियर है, it is a protective barrier, protection, it provide protections, protective barrier. उसके बाद कोशिका के, कोशिका के अंदर आने जाने वाले तत्वों को, तत्वों को चैनलाइज करती है, कोशिका के अंदर आने जाने वाले तत्वों को चैनलाइज करती है।
ठीक है। और कोशिका को कोशिका को रिकॉग्निशन एबिलिटी देती है, यानी पहचाने जा सकते हैं कि क्षमता की कौन सी कोशिका कैसी है, ये पहचाने जा सकते हैं ना। जैसे ब्लड के अंदर कई प्रकार की कोशिकाएँ पाई जाती हैं, लाल रक्त कोशिका, सफेद रक्त कोशिका, तो ये सब कैसे पहचानते हैं? इसका पहला हिस्सा तो मेम्ब्रेन ही है, तो कोशिका को पहचाने जाने युक्त एबिलिटी प्रदान करती है। आगे लिखिए, बाइंडिंग कैपेसिटी देती है, कोशिका को बाइंडिंग कैपेसिटी प्रोवाइड कराती है। बस इतना कार्य जो है वो हो गया पर्याप्त। इतने कार्यों से कोशिका मेम्ब्रेन जो है वो पूरी तरीके से समाप्त हो जाएगा। ठीक, अब बात आ जाती है वापस आपके कोशिका के कुछ हिस्सों की, जिसमें जैसे वैज्ञानिक हो गए, कोशिका के अंग हो गए। अब आपको समझना है सेल डिवीजन। सेल डिवीजन से संबंधित छोटी हेडिंग डाल लीजिए, सेल डिवीजन। सेल डिवीजन छोटी हेडिंग डाल के रखिए, सेल डिवीजन लिखिए। कोशिका विभाजन की प्रक्रिया, कोशिका विभाजन की प्रक्रिया विरचों के द्वारा, विरचों के द्वारा खोजी गई, खोजी गई। आगे लिखिए, कोशिका में तीन प्रकार से विभाजन होता है, तीन प्रकार से विभाजन होता है। पहला है माइटोसिस, समसूत्री विभाजन, माइटोसिस समसूत्री विभाजन। दूसरा है meiosis, M E I O S I S, meiosis, अर्धसूत्री विभाजन, अर्धसूत्री विभाजन। और तीसरा है अमाइटोसिस, असूत्री विभाजन, एमाइटोसिस, असूत्री विभाजन। ये मनुष्यों में नहीं, ये सिर्फ जीवाणुओं में, बैक्टीरियाज वगैरह में होता है। असूत्री विभाजन जीवाणुओं में होता है। ठीक है, अब हेडिंग डाल के रखिएगा माइटोसिस एंड मियोसिस। कल इसको मैं पढ़ा के और फिर आपसे कुछ प्रश्न पूछूँगा, और प्रश्न पूछने के साथ ही कल कोशिका को हम लोग अपने नियत समय अंतराल से यानी 155 दिन बाकी रहते हुए समाप्त कर लेंगे। उसके बाद ऊतक का कार्यक्रम शुरू होगा। ऊतकों में कल, कल ही हम लोग ऊतक शुरू कर लेंगे और कल इपिथीलियल यानी कि उपकला ऊतक को समाप्त भी कर लेंगे। कल मैं आपको कोशिका विभाजन लिखवा दूंगा। कोशिका विभाजन लिख के यानी समसूत्री और अर्धसूत्री विभाजन को कंप्लीट करके आप अगले लेवल में प्रवेश करेंगे जिसका नाम है टिश्यूज। टिश्यूज जो है वो कोशिकाओं के समूह को ही कहा जाता है। एक प्रकार की कोशिकाएं जब एक ही प्रकार के कार्य में भाग लेने लगती हैं, यानी same kind of cells performing same kind of activity, that is called tissue. Simple अर्थों में अगर देखते हैं तो, तो हम आ, कल पहले प्रकार के ऊतक अर्थात उपकला ऊतक यानी एपिथेलियल टिश्यू को कंप्लीट कर लेंगे। एपिथेलियल टिश्यू कुछ प्रमुख हिस्सों में बंटता है, उसके सारे प्रकारों को देख लिया जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट जो टिश्यू होगा आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से, वैसे तो सारे इंपॉर्टेंट है लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट होता है कनेक्टिव टिश्यू। कनेक्टिव टिश्यू से प्रश्न अधिकतर बार देखे जाने मतलब देखे जाने की संभावना है। नेट में आप ये मान के चलिए पांच से दस प्रश्न आप एनाटॉमी से प्राप्त कीजिएगा। तो कम से कम अगर पांच से दस है तो आपको दस से बारह दिन या पंद्रह दिन आप मान के चलिए एनाटॉमी को देना है, ताकि प्रत्येक दिन यदि आपने दो प्रश्न हिट कर लिया तो आप आगे अपने मार्गों को प्रशस्त कर पाएंगे। और हमेशा याद रखिए, हर वो व्यक्ति फेल हो जाता है जो बहुत ज़्यादा अति विश्वासी होता है, जिसको बहुत विश्वास हो गया है, अरे मैं तो पार हो जाऊंगा, मेरे लिए तो बड़ी चीज़ नहीं है, नंबर एक चीज़। दूसरा व्यक्ति वो फेल होता है जो आनन फानन में जैसे ही उसे कोई उत्तर याद आता है तो वो हिलना शुरू कर देता है, इसका उत्तर तो मुझे ही मुझे ही याद आता है, हाँ, यानी कि जो अपनी भावनाओं पे कंट्रोल नहीं कर पाता है। तीसरा व्यक्ति वो जो परीक्षा यहाँ पे पढ़ाई कर रहा है और जैसे ही क्लास खत्म वो अपनी कॉपी बंद करके और अगले दिन पूरे दिन का काम करता है और पूरे दिन में एक भी बार उस व्यक्ति के जेहन में अगर ये बात नहीं दौड़ती है कि क्या शब्द प्रयोग किया गया, ठीक है, तो वो व्यक्ति भी फेल हो जाता है। आपको इन्हीं तीनों चीजों से बचना है। कोशिश ये करनी है कि एक दिन में जो आप यहाँ पढ़ें उसको अगले दिन अब से लेके और कल के इसी समय तक कम से कम एक व्यक्ति से या दो व्यक्ति से बताएं जरूर। अपनी हर क्लास में बताइए, सर अगर आप लोग योगा क्लास ले रहे हैं तो बताइए कि सर ऐसा, किसी को भी योगा करा रहे हैं तो बताइए अपने क्लाइंट को कि सर या मैम आज हम लोग जो योगा कर रहे हैं इसका कार्य बेसिकली कोशिकाओं के ऊपर है। आपको पता है कोशिका विभाजन बहुत जबरदस्त चीज होती है। मैं आपको बताऊं माइटोसिस एंड मियोसिस, इसके विषय में कल बात करेंगे, ठीक है। तो कल मैं पढ़ा दूंगा तो फिर कल जाके बात कीजिएगा। तो इससे क्या है, क्लाइंट को भी लगेगा कि यार ये आदमी जानता तो कुछ है, कुछ तो जानता ही है ना, अच्छी चीज जानता है। और अगर आप चलिए नहीं बताते हैं तो मतलब ये वो टेक्निक्स है जिससे आप चीजें अपने अंदर स्थापित कर सकते हैं।
पढ़ना एक बहुत अलग बात है, उसको मेमोराइज रखना एक बहुत अलग बात होती है। पढ़ने को हम लोगों ने जीवन में लाखों किताबें पढ़ी, लेकिन मेमोराइज हमें एक भी नहीं है, तो उन लाखों किताबों के पढ़ने का औचित्य क्या रहा? टाइम वेस्ट करना। और पढ़ के जो व्यक्ति एग्जीक्यूट कर देता है वो होता है विद्वान, वही होता है सफल। असफल कौन है? जो पढ़ा अपने दिमाग के अंदर रख लिया चुपचाप। जैसे समुद्र के अंदर हजारों रत्न पड़े हुए हैं, वो किस काम का है? किसी व्यक्ति के काम का है क्या? नहीं काम का है। वैसे ही लोग दुनिया समुद्र के किनारे पे जाइए आप डर जाएँगे, भयानक समुद्र जो है। मैं एक बार पुरी गया, जगन्नाथपुरी, सोचा समुद्र देवता में नहाऊँगा, जैसे ही अंदर प्रवेश करना हुआ पता नहीं क्या हुआ, चंद्रमा देवता को इतनी ऊँची लहर उठी, मैं वापस आ गया। वापस मैं जिंदगी में कभी समुद्र में नहीं गया नहाने, है ना। <laughs> पता लगे वो खींच के ले ही जाता। तो कहने का मतलब ये है, और उससे बढ़िया तो नदियाँ हैं, उनको कम से कम पता तो है बह रही हैं, किसी के काम आ रही हैं। तो नदी बनिए और नदी के जैसे अपने ज्ञान को अपने अंदर समायोजित कीजिए और दूसरे को बांटिए। समुद्र के जैसे करोड़ों रत्न अपने अंदर रखे रहिए और किसी काम के मत रहिए। और बाद में भगवान श्री राम आएँगे और उसके बाद उन धनुष चढ़ाएँगे और बोलेंगे जलधि जड़ा गए तीन दिन बीत, बोले राम सकोप तब भय बिनु होत न प्रीत। आपने रामायण सुंदरकांड में ये अंतिम लास्ट की चौपाइयों को अगर आप ध्यान दें तो योगाचार्य को चाहिए कि वो इन सारे गुणों को अपने अंदर रखे। जितना वो वैज्ञानिक दृष्टिकोण रखता हो उतना ही आध्यात्मिक दृष्टिकोण भी रखे। इन्हीं सारी बातों के साथ आज की कक्षा को समाप्त करने की अनुमति आप सभी लोगों से। मुझे लगता है कि हम लोगों ने गायत्री महामंत्र आंतरिक रूप से पढ़ा था, क्योंकि आज हम लोग कक्षा अपने समय से थोड़ा लेट शुरू किए थे और एक कारण भी वो आया था। या ये शांति पाठ कर लेते हैं और फिर अ, कोई बात होगी तो आपसे मैं पूछ लूंगा। एक बार कमर गर्दन सीधी कर लीजिए, ईश्वर का आभार धन्यवाद व्यक्त करते हुए शांति पाठ। ओम विश्वानि देव सवितर दुरितानि परासो यत् भद्रम तन्यास्व। ओम शांति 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 सर्व अरिष्ट सुशांति भवतु। धीरे धीरे हाथ रब कीजिए, आंखों पे लगा लीजिए। जब मैं आपको उपनिषद पढ़ाऊंगा तो मैं आपको कम से कम बीस प्रकार के शांति मंत्र याद करवा सकता हूँ। हर उपनिषद का अपना शांति मंत्र है और हर कक्षा की ओपनिंग मंत्र गायत्री मंत्र वैसे होता है, परंतु अन्य भी कई सारे मंत्र प्रयोग कर सकते हैं। परंतु गायत्री मंत्र सबसे सेफेस्ट मंत्र है, वो तुरंत त्वरित गति से कार्य करता है और इंस्टेंट कक्षा को बाइंड कर लेता है बाहरी निगेटिव एनर्जीज से। तो कोशिश ये कीजिए कि गायत्री मंत्र से चलता रहे, लेकिन शांति पाठ के कई सारे मंत्र आप प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है, मुझे अपेक्षा है कि आप लोगों को ये चीज़ें अभी अभी थोड़ी बहुत प्लस माइनस यानी समझ में आएगी नहीं आएगी, लेकिन बिल्कुल डरिएगा मत, क्योंकि अभी मैं कल मोटरसाइकिल से जा रहा था तो मैंने एक चीज़ देखी कि कोहरे में आपको बहुत दूर तक नहीं दिखाई देता, बहुत करीब करीब दिखाई देता है, लेकिन इतना तो है कि इतना ज़रूर दिखाई देता है कि आप अपने मंजिल तक पहुंच जाएं धीरे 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 धीरे। अगर आप घर से ही सोच के डरे रहेंगे कि यार कुछ ही दिख ही दिख नहीं रहा है, मैं जाऊंगा कैसे, तो आप नहीं जा पाओगे। चलो एक बार शुरू करो, एक बार चलना शुरू करोगे तो धीरे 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 चीजें विजिबल हो ही जाती हैं।
And end of the point, आज नहीं तो कल आपके हाथ सफलता होगी। ठीक है, भारत में 80% योग में महिलाएँ उपस्थित हैं, परंतु व्यवसाय में, बिजनेस में महिलाओं की कोई स्थिति नहीं है। और योगा में इनपुट अगर देखा जाए तो ये मैं नहीं कह रहा हूँ, एक रिसर्च कह रही है, वो ये कहती है कि भारत में तकरीबन 80% योग पढ़ने वाली महिलाएँ हैं, पुरुष मात्र 20% हैं। लेकिन पुरुषों का योगदान लगभग 80% का 90% है, महिलाओं का 10% भी नहीं है। ये आप सभी लोगों के ऊपर एक बहुत बड़ा पटाक्षेप है। मैं चाहता हूँ कि आप लोग सबसे पहले इसी स्टीरियोटाइप शब्दों को तोड़ें। अभी भी कक्षा में देखिए तो मेरे सामने कुल 3 पुरुष दिख रहे हैं, या 4 कह लीजिए, ठीक है। और महिलाओं की संख्या अगर आप देखें तो इतने सारी महिलाएं, अर्चना, महिमा, राधा, ममता, खुशबू, ऋत्विका, वैशाली, नीता, शैलजा, मंजू, स्वाति, रुचि। और पुरुष में देखिए तो विजय, रणधीर, अमन राणा, बस, और कुणाल मिश्रा, बस इतना ही, और सुमित कुमार सिंह, है ना। तो कहने का मतलब ये है कि महिलाओं का समूह ज्यादा है, तो आप लोग थोड़ा इनपुट भी दीजिए इस समाज को, आपको, आप अपने आप को भूलने मत दीजिए। ऐसा ना हो कि ये समाज आपको बाद में ये बोले कि आपने कोई इनपुट नहीं दिया। ये इनपुट कब बदल सकते हैं आप? अगर मैं आपसे भारत में पूछूँ कि योग में 3 महिला प्रोफेसरों के नाम बताइए जिन्होंने बहुत कार्य किया हो, तो ऐसा एक भी नहीं मिलेगा। अच्छा चलिए 3 प्रोफेसरों के नाम बता दीजिए जो बहुत, मतलब जो अभी उपस्थित हो, एच ओ डीज के तौर पे हो, ऐसे भी बहुत कम लोग हैं। तकरीबन 92 विश्वविद्यालयों में योग पढ़ाया जा रहा है, परंतु बहुत दुखी मन से कहना पड़ता है कि 5 विश्वविद्यालय भी महिला एच ओ डीज को स्वीकार नहीं करते हैं, क्योंकि they don't have, क्या लोग ही नहीं उनके पास, they don't have people, उनके पास लोग नहीं। तो ऐसा ना हो कि आप लोग कहीं गुमनाम हो जाए, आप लोग वाइस चांसलर तक बनने की ये यात्रा हो सकती है, क्योंकि NET J R F is the first stair, पहली सीढ़ी है आपकी सफलता की, आपकी यात्रा की, खासकर वो लोग जो इस समय 30 साल से कम उम्र के हैं, ठीक है, क्योंकि आपके पास अभी कार्य करने को 25 साल है, 25 इयर्स, बहुत शानदार 25 साल। हर वर्ष अगर आप थोड़ा-थोड़ा कदम आगे बढ़ाएँगे तो बड़ी लंबी यात्रा कर सकते हैं। बहुत सारी चीजें कहने को, मैं तो वैसे ही भरा पड़ा हूँ, बोलने को तो 5 घंटे बोल जाऊँ, परंतु आपका <laughs> समय ज़्यादा ना खराब करूँ मैं। ये खाना खाने का समय होता है और इसी समय, ये समय मैं जानबूझ के चुना हूँ 8 बजे का। इसके पीछे कारण ये है कि घर को भी जो त्याग के किताब को समय दे, सीरियस वही है। बाकी दोपहर में क्लास लूँ मैं तो अभी 100 के 200 लोग ज्वाइन कर लें, नहीं, लेकिन जो ये टाइम, प्राइम टाइम जो छोड़ दे, क्योंकि सास बहू के सारे सीरियल अभी आते हैं, सारे प्राइम शोज अभी आते हैं, सुधीर चौधरी से लेके और बाकी <laughs> नाना पाटेकर तक सब लोग इसी समय आते हैं। तो जो उसका भी त्याग किया हुआ है, सबके परिवार के लोग कमा के नौकरी करके इसी समय घर आते हैं, जो उनका भी त्याग किए हुए हैं, ऐसे लोग अगर पढ़ाई के लिए समय दे रहे हैं तो वो महान तो है ही है। तो ये समय बड़ा मेरे को अच्छा लगता है आठ बजे का, इसलिए मैं आठ बजे ही पढ़ाना, मतलब फ्री माइंड से पढ़ाने की कोशिश करता हूँ। चलिए, बहुत बहुत आप।
सर प्लीज लाइसोसोम के साइंटिस्ट का नाम बताइए ना।
<laughs> अभी लाइसोसोम पे ही रुकी पड़ी है क्या आप? कौन बताएगा? लाइसोसोम डीडुए, लाइसोसोम के साइंटिस्ट। <clears throat> चलिए, डीडुए ना, क्रिश्चियन डीडुए नाम है उनका। बहरहाल चलिए, आज की कक्षा को यहीं समाप्त करते हैं। बहुत बहुत आभार, धन्यवाद, नमस्कार।
धन्यवाद। धन्यवाद सर जी।
सर।